नमस्कार कैसे हैं आप ठीक हैं तो मुझे तो मुझे कुछ दिन पहले ED Office में बुलाया गया अच्छा भया शान्त हो जाएं कुछ दिन पहले मुझे ED Office में बुलाया गया छोटा सा कमरा था 12 फुट बाइ 12 फुट मान लो बीच में मेज थी, कम्प्यूटर था तीन ED के ओफिसर बैठे थे, एक बाहर खड़ा था और मैं उनके साथ कमरे में बैठा पहले दिन 11 बजे पहुचा शाम हुई मैं जादा कुर्सी से नहीं हिला वो बीच में उड़ जाते थे, चले जाते थे उनके जो सीनियर आफिसर थे, उनको इंस्ट्रक्शन की भी जरूर थी तो वो निकलते रहते थे, आते थे तो रात को साड़े जास बजे मुझे कहते हैं राहुल जी एक बात आप हमें बताईए आप यहां सुबह से बैठे हैं आप कुर्सी से उठते नहीं हैं आप सीधे बैठे रहते हैं और 11 गंटे हो रहे हैं, बार साड़े 11 गंटे हो रहे हैं आप बिल्कुल ठके ही नहीं हो हम ठक गए हैं, मगर आप नहीं ठके यह उन्होंने पूछा आपका आपका सिक्रेट क्या है मैंने सोचा और मैंने कहा कि इनको सच्छी बात नहीं कहता हूँ दूसरी बात कह देता हूँ दूसरा कारण कह देता हूँ मगर मेन बात नहीं कहता हूँ मैंने कहा कि मैं विपासना करता हूं उसमें बैठना पड़ता है तो आदत लग गई है मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं 6-7-8-10 घंटे बैठा दो मुझे कोई फ़र्ट नहीं पड़ता तो फिर उन्हेंने मुझे पूछा विपासना के बारे में पूछा मगर सच बात तो मैंने उनको नहीं बताई आप जानते हो सच बात क्या है सच बात यह है कि उस कमरे में राहुल गांधी अकेला नहीं बैठा था उस कमरे में राहुल गांधी के साथ उस कमरे में रावुल गांधी के साथ कॉंग्रेस का हर नेता हर कार्यकर्था कमर्ण में बैठा था आप एक आदमी को ठका सकते हो इ सकार्थ मगर आप कॉंग्रेस पार्टी के करणों कार्यकर्टाओं को नेताओं को नहीं एक ठका सकते हो और और सिरफ कॉंग्रेस पार्टी के नेता कार्य करता उस कमरे में नहीं थे उस कमरे में इस सरकार के खिलाफ जो भी बिना डरे लड़ता है वो बैठा था ठीक है ठीक है उन व्यक्तियों को स्पेशल इंविटेशन इडिये ने नहीं दिया मगर उस कमरे के अंदर जो भी हिंदुस्तान के लोग तंत्र के लिए लड़ रहे हैं वो सब के सब मेरे साथ बैठे हुए थे तो ठकूंगा कैसे अच्छा फिर तीन चार मांच दिन हुए आखरी दिन कहते राहुल जी आपने इतनी पेशन्टली सवाल के जवाब दिये हर सवाल को आपने सुना आपने जवाब दिया फिर आपने चेक किया तो इतनी पेशन्स आप में से आपको कहां से मिल गई मैंने का भाईया यह तुम्हें आपको नहीं बता सकता है वो पहले आपने ठकान की बात पूछी मैंने विपास न बोल दिया वह पेशन्स का नहीं कह सकता आपको आप जानते हो पेशन्स कहां से आई कह देना था कॉंग्रेस पार्टी में 2004 से काम कर रहा हूं कि पेशन्स नहीं आएगी तो क्या आएगी कि इस बात को कॉंग्रेस पार्टी का हर नेता समझता है कि देखो बैठे हुए सचिन पाइलर की बैठे हुए कि सब बैठे हुए मैं बैठा हूं तो यह जो हमारी पार्टी है संगटन है सद्रमेज भी बैठे हुए रंदीप सब बैठे हुए पेशन्टली बैठे हुए प्यार से बैठे हुए तो यह जो हमारी पार्टी है यह हमें ठकने नहीं रहती है और यह हमें रोज पेशन्ट सिखाती है और इसी से हमें स्टेंट आती है इसी से हम लड़ते हैं कि उधर पेशन्ट की कोई ज़रूद नहीं कि उधर बस हाथ जोड़ दो मत्था टेक दो सच्चाई मत बोलो काम हो जाएगा तो सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपको लगा होगा कि राहूल गांदी पांच दिन तीन चार एडी ओफिस दुनों के साथ अकेला बैठा है आप गलत फेहमी में हो आप सब मेरे साथ एडी ओफिस में बैठे हुए थे और आपने ही आपने अपनी शक्ति मुझे दी इसी लिए कि इडी शीडी कुछ नहीं कुछ वरग नहीं पड़ता है और और मैं आपको बता हूं वेनु गोपाल जी ने कहा मैं आपको बता रहा हूं जो ऑफिसर से जिन्नों ने मुझे इंटर्योगेट किया उनको भी यह बात समझ आगी कि कॉंग्रेस पार्टी के नेता को दराया नहीं जा सकता है कॉंग्रेस पार्टी के नेता को दबाया नहीं जा सकता है धमकाया नहीं जा सकता है क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी सच्चाई के लिए लड़ती है सच्चाई में patience की कोई कमी नहीं होती सच्चाई कभी ठकती नहीं है जूट जरूर ठक जाएगा मगर सच्चाई कभी नहीं ठकती सच्चाई में patience की कोई कमी नहीं हो सकती तो मैं आपको दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ मगर मेरा जो मामला यह छोटा सा मामला है मैं आपको बताओं तो यह ज़रूरी भी नहीं है आज सबसे ज़रूरी बात हिंदुस्तान में रोजगार की है नरेंट्र मोदी की सरकार ने जो इस देश की रीड की हड़ी है Small and Medium Industry जो इस देश को रोजगार देती है उस रीड की हड़ी को इन्होंने तोड़ दिया है और आज मैं महीनों से कह रहा हूँ महीनों से कह रहा हूँ और जो हमारे युवा रोज सुबे हर रोज सुबे दौड़ते है आर्मी में नेवी में एरफोर्स में फॉर्स में भरती होने के लिए दौड़ते है उनसे मैं कह रहा हूँ कि हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री ने इस देश की रीड की हड़ी को तोड़ दिया है और ये देश अपने युवाओं को अब रोजगार नहीं दे पाएगा चाहे सरकार कुछ भी कर ले ये देश अब अपने युवाओं को रोजगार नहीं दे पाएगा दो-तीन बड़े उद्योग पतियों को नरेंद्र मोदी जी ने देश पकड़ा दिया है ये दो-तीन उद्योग पती देश को रोजगार नहीं दिलवा सकते हैं और अब जो आकरी रास्ता था युवाओं के लिए जो आकरी रास्ता था देश भक्ती का आर्मी का फॉर्सिस का उस रास्ते को इन लोगों ने बंद कर दिया है वन रैंक वन पेंशन की बात करते थे अब नो रैंक नो पेंशन अब आप दोड़ो सुबह सुबह दोड़ो आर्मी में भरती हो और फिर घर जाओ और याद रखना जब आप घर जाओगे मैं guarantee करके कहना हूं जब आप घर जाओगे आर्मी के बाद घर जाओगे आपको कोई रोजगार नहीं मलने वाला है कोई रोजगार नहीं मलने वाला है दूसरी तरफ आज चाइना की शेना हिंदुस्तान की धर्ती में बैठी हुई है होजार किलोमेटर,你rdan square किलोमेटर से जादा जमीन चाइना की शेना ने हमसे छीनी है यह सच्चाई है इस बात को हिंदुस्तान की सरकार ने accept किया है सेना को मजबूत करना चाहिए और सरकार सेना को कमजोर कर रही है और इसका नतीजा आएगा जब युद होगा तब इसका नतीजा आएगा और मैं याद रखें जो बात बोल रहा हूँ जब युद आएगा हमारी जो आर्मी है उसको कमजोर कर रहे हैं ये लोग देश का नुकसान होगा और ये लोग अपने आपको नैशनलिस कहते हैं तो इजी का मामला छोटा दो मामला है उसको छोड़िये सबसे ज़रूरी मामला सबसे ज़रूरी बात ये जो हमारे युवाँ हैं जो हर रोज ये देश भक्ती के एक छिन है हर प्रदेश में ये सुबह चार बज़े दोड़ते हैं इनके भविष्च की रक्षा करना हमारा काम है हमारा फर्द ये हमें करना है और हमने कहा है देखिए किसानों के बारे में मैंने कहा था मोदी जी को ये बिल वापिस लेने पड़ेंगे कहा था ना विने लिया न वापिस अब कॉंग्रेस पार्टी कह रही है नरेंद्र मोदी जी को ये जो निया अगनीपत का स्कीम है इसको वापिस लेना पड़ेगा और हिंदुस्तान का हर युवा हिंदुस्तान का हर युवा हमारे साथ इस काम में खड़ा मिलेगा क्योंकि हिंदुस्तान का युवा जानता है कि सच्ची देश भक्ती सच्ची देश भक्ती सेना को मजबूत करने की होती है सेना को कंजोर करने की नहीं होती है आपने मुझे इतनी शक्ती दी मैंने बोला आपको गई पिछले पांच दिन आप सब मेरे साथ ED में बैठे थे सब के सब हर एक कारे करता हर एक नेता सब के साथ आप मेरे साथ बैठे हुए थे आपने मेरी मदद की आपने मुझे अपना प्यार दिया इसके लिए मैं आपको दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ और एक साथ मिलकर एक साथ मिलकर ये जो नया धोका किया है नरेंद्र मोधी जी ने सेना के साथ, देश के साथ इसको हम रद करवाएंगे आप सब का फिर से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार